वह जो कि आपका भी हो चुका है और बहुत सारे पेरिंट्स हैं जो उनका रिक्वेस्ट यह है कि उनके बच्चे ज़ाद टाइम स्कूल में रहते हैं और घर पी आने के बाद होमवक्स होते हैं उनके बसे उतना टाइम ही होता है कि वह सकेचिंग क्लासे में जा सकें उन्होंने रिक्वेस्ट का है कि आप कुछ ऐसा टूटरिल जो निकाले जिससे कि डे वन से क्या क्या करें और दे टू दे ऐसे कुछ टूटरिल्स पनाएं तो क्योंकि बहुत सारी लोग का यह कंफिजन होता है कि पेंसिल है मेरे पास पेपर है लेकिन ड्रॉव क्या करना है तो उसके लिए मैं कुछ बताऊंगा कि आप कौन सी ऐसी बेसिक चीजे जो स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने के लिए आपको पेपर पेंसिल और यी यी बाग कर सकते हैं तो जिसक की तूर और तुर बना रहा हूँ है और और सब्सक्राइब और अगए आन वाली वीडियो का फायदा और जयाद जया करें जिन्कों आपको立ख मुझा है कि आपके फाइदे के लिए बलोंगिंच के लिए फाायदा है तो आप उसको शैर कर सकते है और लाइक कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक पूरा सीरीज होगा जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि डेवन से कैसे स्टार्ट करें तो डेवन में आपको मैं बताऊँगा कि सबसे पहले आपके पास पेपर है पैने और आप कहां से स्टार्ट करेंगे तो बहुत सारे लोग को मैंन जो ड्रो करते हम यह स्ट्रेट लाइन आपको एक स्ट्रेट लाइन ऐसे कीछना होगा और यह multiple times होंगे almost 100 times और आपको यह left to right ले जाना है और फिर जो second है विए आपको left to right लें जाना होगा जिससे कि आपको कभी भी कोई भी आप sketch करोगे, कोई भी भी आप चीज़े draw करोगे, perspective हो, या कोई भी चीज हो, तो आपको एक scale की जुरूरत नी पड़ेगे, आप straight line ही की सकते हो, एक reference line ही की सकते हो, और यह हुआ एक पहला method और दूसरा यह हुआ task आपका, यह उपर से नीचे की तरफ होगा, फिर नीचे से उपर की तरफ, यह सारी चीज़े आपको simultaneously करनी है, ऐसे, और यह जब तक थोड़ी perfect ना हो जाए, आपको करना है, और यह सारी चीज़े बहुत basic है, जो आपको, कितने भी time हो जाए, आपको करना है, बहुत सारे artist है, जो everyday, यह कोई भी गेम खेलने के पहले जैसे warm-up होता है, वैसे ही एक warm-up task है, यह आपका, यह सारी चीज़े, और थर्ड है आपका circle, circle में भी बहुत लोग को problem होती है, तो कुछ लोग ऐसे plus करके बनाते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे draw करके बनाते हैं, तो उसके लिए मैं बोलना चाहता हूँ कि आप एक circle ड्रॉय करें, अगर आपसे नहीं हो पाता है, तो एक उसके उपर overlap करें, ऐसे hundred times इसको भी करें, औ और both sides, तो आपको ये कुछ basic चीज़े हैं, और इसमें भी slant lines होता है, ऐसे और एक ये वाली, फिर आप इसको नीचे से उपर ले जा सकते हैं, और उपर से नीचे, और इस side से फिर opposite side, तो ये कुछ basic चीज़े हैं, जो टेवन में हैं, और पूरे sketching life में आपको ये सारी ची आपको आगे ही आने वाली है, जो कोई भी आप painting करते हैं, sketching करते हैं, या कोई भी चीज़ करते हैं, तो ये सब basic चीज़े हैं, जो आपको each and everyday practice करना है, तो ये कुछ basic चीज़े हैं, आपको everyday practice करें, और जितना आपका perfect होगा, आगे आपका बहुत easy होगा sketching,